आज हम इस एपिसोड में प्रितेश अगर्वाल की जीवनी के बारे में जानने बाले हैं क्या आप यह विश्वास कर सकते हैं कि ऐसी उम्र जब हम और आप खुद को पूरी जिंदगी के लिए तयार करते हैं या जब हम सब कड़ाके की ठंड में रजाई में दुपके रहते ह हैं और जब बरसात के दिनों में नम हवा असाकर हमारे दिमा गपर नशे की तरह चा रही होती हैं जीवन के ऐसे नाजुक पड़ाव पर किसी युवाने आखों में स्वयम कुछ बढ़ा करने के सपने लिए रोज 16 घंटे काम कर 360 करोड से भी ज्यादा की कमपनी की नीव र प्रितेश, सामान्य बुद्धी वाले युवा हैं, दिखने में पतलेक लंबे और बिखरे बालों वाले बिलकुल किसी कॉलेज के आम विद्यार्थी की तरह, लेकिन कभी कभी सामान्य से दिखने वाले लोग भी ऐसे काम कर जाते हैं जिसकी आपको उमीद नहीं होती, प् इसमें सबसे बड़ी भूमिका उनके पारिवारिक प्रिष्ट भूमी की थी, उनका जनु 16 नवंबर 1993 को औरीसा राज, यके जिले कटक भी साम के एक व्यफसायक परिवार में हुआ है, बारवी तक की पढ़ाएं उन्होंने जिले के ही स्काट हाट स्कूल में की, इसके बा इस किताब को देश की सबसे प्रा, सिधाय कॉमर्स वेबसाइट, फ्लिपकार्ट पर बहुत पसंद किया गया, 16 वर्ष की उम्र में उनका चुनाव मुंबाई स्थित टाटा इंस्टिटिट फॉन्डमेंटल रिसेर्च, टी आ एर एफ में आयोजित एशिन साइन्स कैंप क यहां एशियाई मूल के छात्र शामिल किसी क्षेत्र विशेश की समस्याओं पर विचा, रविमर्ष कर विज्ञान और तक्नीक की मदद से उसका हल धूडा करते हैं, यहां भी वे छुट्टी के दिनों में खूब ट्रेवल किया करते और ठहरने के लिए सस्ते दामों पर प्रयोग करते हैं, पहले से ही रितेश की रूची बिजनेस में बहुत थी और इसक शेत्र में वे कुछ करना चाहते थे, लेकिन बिजनेस किस चीज का किया जाए, इस बात को लेकर वे सपश्ट नहीं थे, कई बार वे कोटा से ट्रेन पकर दिल्ली आ जाया करते और मुंब यही वो वक्त था, जब उन्होंने ट्रेवलिंग के दौरान ठहरने के लिए प्रयोग किये गए सिस्ते होटल्स के बुरे अनुभवों को अपने बिजनेस का रूप देने की सोची, औरवेल स्टेस से की शुरूआत, वर्ष 2012 में उन्होंने अपने पहले स्टॉट अप और बढ़ाने के लिए प्रयाप पैसे थे, उसी समय अंतराल में उन्होंने अपने इस बिजनेस आइडिया को थेल फेलोशिप, जो की पेपल कमपनी के सहस अंस्थापक पीटर थेल के थेल फाउंडेशन, द्वारा आयोज, ता एक वैश्विक प्रतियोगिता है के समक्ष लेकिन पता नहीं क्यूं उनका ये बिजनेस मॉडल आप एक्षित लाब देने में असफल रहा और और उरावेल स्टेग धीरे-धीरे घाटे में चला गया, पे परिस्थिती को जितना सुधारने का प्रयास करते, स्थिती और खराब होती जाती और अंत में उन्हें इस गया ओवाय ओरूम्स, प्रितेश अपने स्टॉट अप के असफल होने से निराश नहीं हुए और उन्होंने दुबारा स्वयम द्वारा अपनाई गई योजना पर विचार करने की सोची ताकि इसकी कम्यों को दूर किया जा सके, इससे उन्हीं है अनुभव हुआ की भारत में सस्ते होटल में कमरे मिलना या ना मिलना कोई समस्या नहीं है, दरसल का, नी है होटल का कम पैसे में बहतरीन मूल सुविधाओं को प्रदान न कर पाना, विचार करते हुए उन्हें अपनी यातराओं के दौरान बजट होटल में ठहरने के उन अनुभवों को भी याद क करें और फिर क्या था वर्ष 2013 में फिर ओरावेल लॉंच हुआ लेकिन इस बार बिलकुल नए नाम और मकसद के साथ, अब ओरावेल का नया नाम हो वाए ओरून्स, ओरून, सत्था, जिसका मतलब होता है, आपके अपने कमरे, ओरून्स का उद्देश अब सिर्फ ट्रेवल से संपर्ट करना होता है, इसके पश्चात कमपनी के कर्मचारी उस होटल में जा वहां के कमरों और अन्य सुविधाओं का निरीक्शन करते है, अगर वह होटल ओओ के सभी मानकों पर खरा उतरता है, तब ही वह ओओ के साथ जूर सकता है, अन्यता नहीं, सफलता के कदम, इ इसलिए उन्होंने एक बिजनेस फर्म 70 mm के CEO भावना अगरवाल से मिल बिजनेस की बारिकियों को बहतरीन ढंक से जानने का प्रयास किया, इन सलाहोंने आगे चलकर उन्हें कमपनी के लिए अच्छे निरनाई लेने में काफी मदद की, प्रारंप में ओर रूम, सको लगात की मांगों को पूरा करने के लिए कमपनी मेकर, मचारियों की संख्या 2 से 15, 15 से 25 कर दी गई, परतमान में ओं में कर्मचारियों की संख्या 1500 से भी ज्यादा है, कमपनी के स्थापित होने के एक वर्ष बाद, 2014 में ही दो बड़ी कमपनियों लाइट स्पीड वेंचर पार्ट के लिए प्रेरित किया है, वह है हर महीने ग्रहकों द्वारा एक करोड रूपे से भी ज्यादा की जाने वाली बुकिन, आज मात्र चार वर्षों में ओयोर रूम्स 15,000 से भी ज्यादा होटलों की श्रिंखला, 10 लाग कमरों के साथ देश की सबसे बड़ी आराम देह एवं स 2016, प्रतिष्टीत अंतराष्ट्रिया मेगजीन जी क्यूग, जेंटल्मन, स्कॉटली, ने रितेश अगरवाल को 50 Most Influential Young Indians, Innovators की सूची में शामिल किया है, इस सूची में उन्युवा इनोवेटर्स को शामी लगिया जाता है जो अपनी नई सोचवा विचारों से लोगों की जिन्दगी को आसान बनाते हैं, I hope एए information अच्छी लगी होगी, हमारे साथ बने रहने के लिए subscribe करो, साथ ही notification bell को भी on कर दो, ताकि आप हमारे नई वीडियो की notification पाए सबसे पहले, वीडियो को like करो, आपने family of friends के साथ share करो, मैं मिलूंगा आपको next वीडियो पर, तब तक कि यूजे ही